जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को हम बताने वाले हैं इंडियन नेवी की तरफ से फिर से एक न्यू रिक्रूटमेंट निकाला गया है, वो है दोस्तों as a sailor sport quota की वैकेंसी निकाली गई, ठीक है। यानी कि स्पोर्ट कोटा के तहत ये हम लोग का जो है वैकेंसी रहने वाला है दो बाई दो हज़ार तेईस बैच के लिए। अभी इस भर्ती के बारे में आप लोग को डिटेल में जानकारी देंगे कि कौन-कौन से बंदे इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, फॉर्म ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, ठीक है। उसके अलावा हम लोग बात करेंगे इसमें क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन खोज रहे हैं, एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है। सबसे पहले देखो कि इस फॉर्म को जो स्पोर्ट्स कोटा की जो वैकेंसी आई है इसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट क्या कर सकते हैं मेरे भाई, फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। लेकिन एक और शर्त है इसके साथ साथ कि वो क्या होना चाहिए, अनमैरिड होना चाहिए। क्या होना चाहिए, अनमैरिड होना चाहिए, ठीक है। दूसरा चीज़ हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, सबसे पहले देखो कि कौन-कौन से स्पोर्ट्स यहाँ पर आप लोग खेलोगे तो यहाँ पर होगा आप लोग का सिलेक्शन, ठीक है, इसके अंदर में। तो इसमें जो सबसे पहला बात है कि इसमें एग्जाम नहीं है। मैं अभी आप लोग को क्लियर कर दूं कि इस जो ये जो भर्ती है बिना एग्जाम के आप लोग डायरेक्ट एंट्री ले लोगे, बस वो भी क्या चीज़ से, स्पोर्ट्स से, बस स्पोर्ट्स का आप लोग को ट्रायल देना पड़ेगा वहां पर। देखो सबसे पहले देखोगे तो स्पोर्ट डिसिप्लिन में outstanding sports person who have participated international junior और सीनियर नेशनल चैंपियनशिप और senior state championship, all India inter university championship in athletic, aquatics, basketball, boxing, cricket, football और यहाँ पर आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक। तो यहाँ पर सारे खेल का नाम दिया। देखो आप कौन से खेल खेलते हो, कबड्डी भी ऐड है यहाँ पर, रेसलिंग है, फेंसिंग, गोल्फ, टेनिस, सेलिंग, इसमें से कोई भी एक आपने किया है, ठीक है, या shooting, in case of shooting only, ठीक है। और यहाँ पर अगर आपने किया है तो आप क्या कर सकते हो मेरे भाई, आ, इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हो, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले एलिजिबिलिटी कंडीशन की। इसके तहत देखो दो चीज़ यहाँ पर है, ए है direct entry petty officer sports entry और chief petty officer sports entry. तो ये मतलब कि इस वैकेंसी जो निकाला गया ना, जिसमें आप सीधा ऑफिसर बनोगे, सेलर नहीं, ऑफिसर, प्रीटी ऑफिसर की रैंक मिलेगी मेरे भाई, चीफ प्रीटी ऑफिसर की रैंक आप लोग को नेवी के अंदर मिलने वाला है, जिसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिर्फ और सिर्फ बारहवीं खोजा गया। अगर आप बारहवीं पास हो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। बात करते हैं यहाँ पर देखो डायरेक्ट, एंट्री प्रीटी ऑफिसर के लिए आप लोगों को क्या होना चाहिए मेरे भाई, तो आप क्या होना चाहिए, मेडलिस्ट एट जूनियर या सीनियर लेवल, अ, के लिए आप स्टेट और नेशनल चैंपियनशिप, नेशनल कंपटीशन को आपने प्रेजेंट किया हो इंडिया को और इंटरनेशनल लेवल पे, ठीक है, तब जाके आप लोग क्या कर सकते हो, डायरेक्ट एंट्री प्रीटी ऑफिसर बन सकते हो। दूसरा यहाँ पर कि should have represent state और country national and international competition at junior and senior level team event. उसके बाद अगला देख लो, should be medallist in Khelo India game and youth game और एबव, ठीक है। उसके बाद the certificate for Respective sports authorities federation fund accompany the recommendation of of the candidate for final selection, ठीक है। तो यहाँ पर उसके अलावा आपके पास क्या होना चाहिए, जिस फेडरेशन से खेल रहे हो वहाँ के अथॉरिटी और जो स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है वो भी चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया इसके लिए। अब बात करते हैं नीचे डायरेक्ट एंट्री प्रीटी ऑफिसर के लिए क्या क्या चाहिए। इसमें आपने winner of any medal in world championship या एशियन चैंपियनशिप, दूसरा यहाँ पर winner of any medal in Asian Games, तीसरा winner of any medal in Commonwealth game और वर्ल्ड कप, उसके बाद represent India twice in Asian Games, Commonwealth Games और वर्ल्ड कप, और अगला है कि on representing India in Olympic, ठीक है। तो इसमें आप लोग डायरेक्ट बनोगे, direct entry chief petty officer बनने वाले हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखोगे मेरे भाई तो ये सब तो ये वाले तो शायद से ही किसी के पास हो, ऊपर में शायद से हो भी जाए, लेकिन ये वाला बहुत कम के पास होगा, क्यों? क्योंकि भाई जो ओलंपिक खेल रहे हैं मेरे भाई, एशियन गेम खेल रहे हैं, वो सब अच्छे खिलाड़ी होते हैं मेरे भाई, ठीक है, आप लोगों को पता होगा। एज जो यहाँ पर देख लो साढ़े सत्रह से पच्चीस वर्ष रखा गया है। अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ एक नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर तीस अप्रैल दो हज़ार छः के बीच में, तो ईजिली इस फॉर्म को फिलअप कर पाओगे। उसके बाद हम लोग बात करते हैं इसमें सैलरी जो होगा चौदह हज़ार छः सौ आप लोग का पर मंथ होगा मेरे भाई ट्रेनिंग पीरियड के टाइम में, ठीक है। या फिर सैलरी जो आएगा आप लोग का वो बढ़ जाएगा। यहाँ पर देख लो, यहाँ पर देखो ये pay level four petty officer five और लेवल सिक्स जो होगा आप लोग का प्रीटी ऑफिसर, मतलब ऑफिसर लोग हैं मेरे भाई। ये जो होता है मतलब ये चौदह हज़ार छः सौ एक ट्रेनिंग पीरियड में सेलर का होता है। जब ऑफिसर होगे तो मेरे भाई बहुत ज़्यादा सैलरी आपके जाने वाले हैं, ठीक है। अब देखो कि इंश्योरेंस भी आप लोग का होगा पचहत्तर लाख का। उसके बाद नीचे आते हैं प्रमोशन भी है इसके अंदर में, ठीक है। प्रमोशन से आप लोग क्या बन सकते हो, मास्टर चीफ प्रीटी ऑफिसर बन सकते हो, ठीक है, जो कि एक सूबेदार मेजर के बराबर होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग कर सकते हो, ये अपॉर्चुनिटी आपको। और नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद अभी हम लोग बात करते हैं और चीज़ को। तो सिलेक्शन क्राइटेरिया जो रहने वाला है, सबसे पहले जो भी डिजर्विंग कैंडिडेट है उसको अप्लाई करना पड़ेगा। आ, मतलब कि called appear for trial and, मतलब कि जो भी सिलेक्शन कैंडिडेट है, ठीक है, जिनका एडमिट कार्ड आ जाएगा उनको नवल सेंटर पे बुलाया जाएगा सबसे पहले। इनका जो मेडिकल होगा I N S हमला मुंबई में होने वाला है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पर जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट, इनरोल कैंडिडेट जो होंगे सिलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है, उनको मतलब रिक्रूटमेंट के पार्टिकुलर जो भी स्पोर्ट्स का डिसिप्लिन है उनको मतलब कि एबिलिटी ऑफ वैकेंसी उसके अनुसार उनको ले लिया जाएगा, यही सब चीज़ है, ठीक है। और इनकम्प्लीट एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, वो चीज़ बताया गया है। और जो भी ट्रायल का वेन्यू है वो चेंज भी नहीं किया जाएगा, वो भी बताया गया है। और मेडिकल स्टैंडर्ड जैसे होता है नेवी के अंदर वही सेम है। हाइट 152 सेंटीमीटर आपके हाइट होने चाहिए, हाइट कोई उतना है नहीं। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले एसएसआर के अंदर देख लो सिक्स बाई सिक्स बेटराई और एमआर के लिए सिक्स बाई छत्तीस कर दिया गया, ठीक है। तो ये है बेटराइज के बारे में बताया गया, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर, यहाँ भी सिक्स बाई सिक्स होगा, ठीक है। यहाँ पर गलती से मिसटाइप हो गया हो सकता है, ठीक है। चलो नीचे आते हैं हम। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर ट्रेनिंग जो होगा आप लोग का वो होगा I N S Chilka में आप लोग का ट्रेनिंग चलने वाला है मेरे भाई, ठीक है। और उसके बाद हम लोग बात करते हैं नीचे, नीचे और भी चीज़ें कुछ, चलो ठीक है। अब देखो जो काम की चीज़ें इधर हम बात करते हैं थोड़ा।
इनिशियल एंगेजमेंट, ठीक है, ये पंद्रह साल के लिए आप लोग का होगा, ठीक है, एक तरह से बोलो तो जॉब। और ये ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद जो होता है इनिशियल एंगेजमेंट। अब आते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर। सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होगा? सबसे पहले ये offline application form fill up होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो है ऑर्डिनरी पोस्ट के द्वारा आप लोग क्या कर सकते हो, एप्लीकेशन को भेज सकते हो, स्पीड पोस्ट, रजिस्टर पोस्ट और कुरियर बिल भी रिजेक्टेड, मतलब कुरियर, स्पीड पोस्ट और इससे करते हो तो क्या हो जाएगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अब ये बात कहाँ तक सही है मेरे को भी नहीं पता, ऑर्डिनरी पोस्ट से भेजते भाई तो टाइम भी लग जाता है, और आज पहला दिन है, आज अगर भरते हो तो इसका लास्ट डेट फॉर्म का मैं अभी क्लियर कर देता हूँ। लास्ट डेट इस फॉर्म का है मेरे भाई 25 सितंबर। इससे पहले आपका फॉर्म पहुंच जाना चाहिए, या 25 सितंबर तक पहुंच जाना चाहिए। 26 सितंबर को फॉर्म भेजोगे तो रिजेक्ट हो जाएगा। ऐसे में क्या है कि बहुत सारे बच्चे स्पीड पोस्ट भी कर देते हैं, उनका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाता है। तो ज़रूरी नहीं कि आपका एक्सेप्ट ही हो जाए, हो सकता है कि वो रिजेक्ट कर दे Notification में दिए तो एक्सेप्ट कर लेते, वो अलग की बात है। जैसे कि अभी air force non combatant, non combatant की वैकेंसी आई थी, पिछले बार भी आई थी मेरे भाई। तो इसमें क्या हुआ था, ऑफलाइन फॉर्म है, उसमें भी लिखा हुआ है कि रजिस्टर पोस्ट और जो है स्पीड पोस्ट है और कुरियर है जो कि नहीं चलेगा, रिजेक्ट हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे बच्चे ने किया, उनका एडमिट कार्ड आ गया, ठीक है, क्योंकि भाई इसमें बहुत टाइम लगता है ऑर्डिनरी पोस्ट में जाने में, लेकिन स्पीड पोस्ट करोगे दो से तीन दिन में पहुंच जाएगा, तो वो एक्सेप्ट करेंगे। तो आप लोग जे, जो जो मर्जी आप वैसे कर सकते हो। मैं नहीं बोलूँगा कि भाई आप ऑर्डिनरी पोस्ट करो या स्पीड पोस्ट करो, मैं तो बोलूँगा आप Notification में ऑर्डिनरी पोस्ट लिखा है तो ऑर्डिनरी ही करो, लेकिन पहुँच नहीं पाता है तो इसके लिए स्पीड पोस्ट आप लोग कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग बात करते हैं short listing criteria will be based on higher sports achievement, यानी कि जिनका भी शॉर्ट लिस्टिंग होगा ना, शॉर्ट लिस्टिंग कैसे होगा मेरे भाई, तो शॉर्ट लिस्टिंग का एक ही खेल है कि जिनका स्पोर्ट्स में अच्छा अचीवमेंट है, ठीक है, तो आपने खेला, आ, मतलब आप स्टेट खेल रखे हो, उसने नेशनल खेल रखा है, तो यहीं पे आपका सिलेक्शन, मतलब कि वहीं पे आप लोगों को शॉर्ट लिस्ट पहले किया जाएगा किसका, नेशनल वालों का, अगर कुछ सीट बचता है तब जाके स्टेट वालों किया जाएगा। तो इस तरह से क्या किया जाएगा, शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट को किया जाने वाला है, ठीक है। और call up letter for eligible short candidate post date time and palace selection trial, ठीक है, मतलब कि आपके पोस्ट बाय पोस्ट आप लोगों को कॉल अप लेटर भेज दिया जाएगा, जिसमें कि डेट मेंशन होगा, टाइम मेंशन होगा, कहाँ पे आप लोग को ट्रायल चलने वाला है गेम का, वो आप लोग का होने वाला है, ठीक है। तो वही चीज़ है, all original certificate marksheet to be produce at the time of selection trial. Selection trial के समय जितने भी ओरिजिनल मार्कशीट है वो सारे आपको लेकर जाने पड़ेंगे, ठीक है, ये चीज़ बताया गया। बाकी वही है कि आ, मेडिकल वेडिकल में अनफिट होते हो या रेफर देता है तो किस दिन के बाद आप जा सकते हो मिलिट्री ऑफ हॉस्पिटल में और वो करवा सकते हो फिर से रीमेडिकल, तो वही सब चीज़ है और कुछ है नहीं। फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, ए फोर साइज पेपर में इसको निकलवा लेना एप्लीकेशन फॉर्मेट को, ठीक है, ए फोर साइज पेपर में। क्या हाँ है फॉर्म सर बताइए हमको एक बार, एक बार समझ लो कि फॉर्म कहाँ है, उससे पहले देख लो कैसे कैसे फॉर्म को फिलअप करना है, उस टाइप का भी यहाँ पर बताया गया। मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, बल्कि फ़ोटो समझा देता हूँ। फोटो जो होना चाहिए सिलेट वाला होना चाहिए, ये देख लो, और बैकग्राउंड फोटोग्राफ जो होना चाहिए देख लो, शुड बी ब्लू, पीछे का बैकग्राउंड ब्लू होना चाहिए फ़ोटो का। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, और जो होना चाहिए Their name and signature on the receive of the photo, ठीक है। एप्लीकेशन रिसीव विदाउट फोटोग्राफ और नॉट यूएसएफ, मतलब फोटो होना ज़रूरी है मेरे भाई, बिना फोटो के आपका क्या होगा मेरे भाई, फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। फोटो डालना है उसके अंदर, तो वही चीज़ बताया गया। पहले हम चलते हैं थोड़ा नीचे, नीचे आते हैं, दिखाते हैं ये फॉर्म। देखो ये है आपका फॉर्म, इसी फॉर्म को फिलअप करना होगा, जो कि मैं नेक्स्ट वीडियोस में हो सकता है तो बताऊंगा कैसे फॉर्म को फिलअप करना, बहुत ईजी है। इस फॉर्म को आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल SG STUDY से डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पे मैं डाल दूंगा लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या लिंक से नहीं खुलता है बहुत सारे बच्चे बोलते हैं, तो वहाँ पर एट द रेट लगा के और SG STUDY सटा के लिखना, ठीक है, SG STUDY सटा के लिखना, आपको क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा और आप लोग ज्वाइन हो जाना टेलीग्राम पे जाके, ठीक है। तो आप लोग जाओ फटाफट से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो और सारे बच्चे फॉर्म को फिलअप कर लेना मेरे भाई, ठीक है। ये देख लो इस तरह से कुछ फॉर्म है, वहाँ पे मैं डाल रहा हूँ अभी फॉर्म को। इस वीडियो को शेयर कीजिए, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है, बस बारहवीं पास रहना है और आपको जो बताया सर्टिफिकेट, जो स्पोर्ट्स आपने इसमें से कोई खेला है तो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, कोई दिक्कत का बात नहीं है। और कैसे कैसे फॉर्म को फिलअप करना है, ऑफलाइन फॉर्म को फिलअप करना है, फॉर्म को कहाँ फिलअप करके भेजना है, यहाँ पर फॉर्म को फिलअप करना है, जो मैं नेक्स्ट वीडियोज़ में आप लोगों को बता दूंगा। तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और कुछ भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछिए। बाकी मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।